हेलो विद्यार्थियों, मैं doctor S M Meena, associate professor, government college Bundi. आज का टॉपिक है अपना parental care in vertebrates. Parental care यानी पैतृकों द्वारा अपने संतानों की देखभाल करना, सुरक्षा करना, पोषण करवाना। Parental केयर अंडू या शिशुओं की पेरेंट्स द्वारा देखभाल उस समय तक करना जब तक वह स्वतंत्र रूप से अपनी सुरक्षा करने के लिए समर्थ नहीं होते, इसको पेरेंटल केयर कहते हैं। पैतृक संरक्षण अधिकतर उन प्राणियों में पाया जाता है जिनमें अंडे कम संख्या में दिए जाते हैं, शुक्राणु के उत्पादन अपेक्षाकृत कम होता है। अब बात करते हैं पेरेंटल केयर इन फिशेज। सामान्यतः मछलियों में अंडों व शिशुओं के पैतृक रक्षण पर कम ही ध्यान दिया जाता है। अधिकांशतः मछलियां सुरक्षित स्थलों पर ही अंडे देती हैं। इनके निषेचन की सुनिश्चित कर ही संतुष्ट हो जाता है, किंतु कुछ विशेष जातियों की मछलियों में पैतृक संरक्षण या पेरेंटल केयर की क्रिया पाई जाती है। प्रजनन की क्रिया अनेक मछलियों में माइग्रेशन के बाद की जाती है। इसके लिए जोड़े बनाती है, अंडे देने हेतु ऊंचे स्थान खोजती है। प्रजनन क्रियाएं प्रजनन हार्मोन्स द्वारा संचालित की जाती हैं। इन दिनों में इनके शरीर के रंग में परिवर्तन आते हैं तथा सोमेटिक स्ट्रक्चर में भी अनेक परिवर्तन दिखाई देने लगते हैं। कुछ मछलियां हल्के अंडे देती हैं जो जल स्तर पर तैरते रहते हैं। इनके लिए तेलीय बंदूक पाए जाते हैं।
मोलवा नामक मछली लगभग तीस लाख अंडे देती है। गेट्स नामक कोड मछली एक लाख तथा हेरिंग्स पचास हज़ार तक अंडे देती है, जो भारी होने के कारण जल की स्तर पर बैठ जाते हैं। गप्पी पाइसिलिया नामक मछली जो सजीव प्रजीवक होती है, पचास से कम संख्या में शिशु उत्पन्न करती है। पेलेजिक मछलियों में अधिक संख्या में अंडे देना संभवतः निषेचन न हो पाने के कारण संभवतः नष्ट हो जाने के बावजूद कुछ का सुरक्षित परिवर्धन हो जाने हेतु सुरक्षा के रूप में किया जाता है। अधिकांश मछलियों में एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन पाया जाता है, किंतु कुछ में इंटरनल भी होता है तथा विविपेरस भी होते हैं। उदाहरण के लिए गंबूसिया, जोरासेज, पोएसिलिया, इनमें मैथुन क्रिया मैमल्स के समान पाई जाती है। शिशु का पोषण प्लेसेंटा द्वारा किया जाता है। पोइसिलिया में तो मैथुन हेतु फिरोमोन्स स्रावण नर द्वारा किया जाता है, जो जल के साथ मादा को इस क्रिया हेतु आमंत्रित करता है। शिशु एक को समान रचना में रखे जाते हैं, जहां पूर्ण पोषीय पदार्थ द्वारा पोषण प्राप्त होता रहता है। यह अंडाशय पुटकों द्वारा उपलब्ध कराया जाता है। ये गर्भधारण के कुछ महीनों तक अत्यधिक संवहनी बने रहते हैं। रोडियस एमरस में मैथुन के उपरांत मादा स्वान मुसेल के साइफन में अंडे रखती है। इस क्रिया हेतु मादा के क्लोएका नलिकार अंड ओविपोजिटर के रूप में रूपांतरित हो जाती है। ये क्रिया हार्मोन्स द्वारा नियंत्रित होती है। नर निक्षेपित अंडों पर शुक्राणु छोड़ता है। इस क्रिया हेतु नर अंडे देने के लिए मादा के आसपास ही चक्कर लगाता रहता है।
Parental केयर के अंतर्गत नेस्ट बिल्डिंग, अंडों की प्रोटेक्शन, शरीर से ओसर्जन, अध्यावरण, प्यालों का निर्माण, मुख में अंडों को सेया जाना, भ्रूण कोश की उपस्थिति एवं सजीव विविपेरस जैसी क्रियाएँ संपन्न होती है। इनका वर्णन निम्नानुसार है, जैसे नेस्ट बिल्डिंग। उत्तरी अमेरिका में स्वच्छ जलीय तालाबों में की झीलों में पाई जाने वाली छोटी स्वच्छ जलीय मछली नर स्टिकलबैक या गैस्ट्रोस्टियस एक्सुलिएटस के गुर्दों से एक चिपचिपा सिक्रेशन निकलता है, जो जलीय पौधों में विशेषतर शैवाल तंतुओं को चिपकाकर घोंसले के निर्माण हेतु प्रयुक्त किया जाता है। नर जटिल अनुरक्षण क्रियाएँ कर मादाओं के घोंसले को सुरंग में अंडे देने हेतु रिझाता है। मादा द्वारा अंडे दिए जाने के पश्चात अंडों से बच्चे निकलकर घोंसले के निकट पहरा देते हुए घूमता रहता है। इस ओर आने वाले प्राणियों की रक्षा करता है। जनन काल में नर के उदर भाग में रंग गहरा लाल तथा नेत्र का रंग नीला हो जाता है, जो अन्य प्राणियों को खतरे की चेतावनी का संदेश देता है। नर मछली क्रेनोलेबस ओसिलेटस भी अपने घोंसले पर पंख की सहायता से पंखा झेलने की क्रिया करती है। उत्तरी अमेरिका में ग्रेट लेक में रहने वाली बोफिन एमिया कालवा जलीय पौधा के बीच एक प्राथमिक प्रकार की वर्ताकार घोंसला बनाती है। नर अंडों में हैचिंग तक इनकी रक्षा करता है। हैचिंग के उपरांत ये तरुण मछलियाँ को कुछ दिनों के लिए अपने साथ साथ रखता है।
अफ्रीकन फुफ्फुस मीन यानी प्रोटोप्टेरस का नर लंबी दलदली घास की जड़ों में अंडाकार गड्ढा बनाकर इस गड्ढे में घोंसले का रूप दिया जाता है, जिसमें अनेकों मादा अंडे देती है, जिनकी संख्या पाँच हज़ार तक हो सकती है। नर इस घोंसले की रक्षा करता है तथा अंडों को उचित वायु की मात्रा की आपूर्ति कर जल स्तर पर पहाड़ कर जल को निकालता रहता है। अमेरिकन लंगफिशेस लेपिडोसाइरन का नर भी घोंसला बनाता है, जिसमें मादा द्वारा अंडे दिए जाते हैं। नर इस सुरंग नुमा बिल को छोड़कर बार बार बाहर आता है, वह वायुमंडलीय वायु को निगलता है ताकि श्रोणी पंखों की क्रिया से अंडों की नवजात मछलियों को रुधिर द्वारा ऑक्सीजन की आपूर्ति अधिकाधिक हो सके। बेटा एवं मैक्रोपोडस तथा कुछ अन्य मछलियों में नर मुख में अंडे लेकर म्यूकस एकत्रित कर लपेट कर तैरते हुए हवा के बुलबुलों व घोंसलों पर फेंक देता है, जिससे ये चिपक जाते हैं और जल के साथ बहकर नष्ट हो जाते हैं। अंडों के चारों ओर कुंडली बनाना। फोसिल नामक मछली में एक नर मादा द्वारा अंडे दिए जाने के उपरांत उसके चारों ओर एक गोला या गेंद के समान कुंडली बनाकर बना लेते हैं ताकि अंडों की सुरक्षा हो सके। बॉडी से औषजन करना अर्थात अटैचमेंट टू बॉडी। कुर्टस यानी न्यू गिनी फिश का नर अंडों से बच्चों के हैचिंग होने तक अंड समूह को अपने शीर्ष भाग पर उपस्थित एक हुक प्रवर्ध में उलझा कर औषधित रखता है, साथ ही इनका हीटिंग भी करता है। Formation of integumentary cups.
एस्पेड्रो तथा प्लेटिस्टेकस नामक मछलियों में फर्टिलाइजेशन अंडे मादा के उदर भाग पर कोमल एवं स्पंजी त्वचा में सुरक्षित रख दिए जाते हैं। प्रत्येक अंडा एक प्याले के समान खांच में एक वृंत से संलग्न अवस्था में रखा जाता है। अंडों से हैचिंग होने तक मादा इन्हें इसी अवस्था में वहन करती रहती है। मुख में आश्रय देना यानी शेल्टर इन माउथ। अनेक मछलियाँ अंडों को मुख में रखकर उन्हें सेती है। एरियस नामक शल्क रहित मछली में नर तथा टाइलेपिया में मादा निषेचित अंडों को मुख में हैचिंग होने तक लिए घूमती रहती है ताकि इसका, इसकी पूर्ण सुरक्षा हो सके। इसके अत्यंत छोटे शिशु भी खतरे के समय जनक के मुख में आश्रय बना लेते हैं ताकि खतरे से सुरक्षा हो सके। ब्रूड पाउच हिप्पोकैम्पस अर्थात समुद्री घोड़ा तथा पाइफिश यानी सिनेथस में मादा नर के उदर भाग पर स्थित एम्ब्रियो पाउच में अंडे स्थापित कर देते हैं। भ्रूणकोष स्वर्णिम पंखों से मिलने से बना होता है। अंडे हैचिंग होने तक भ्रूणकोष में ही बने रहते हैं। जलपरी बटुए यानी कि मरमेड पर्स। ओविपेरस शार्क जैसे साइलियस अपने निषेचित अंडों को संरक्षी श्रृंगी अंड स्फुट यानी कि एक कैप्सूल में रख देती है, जिन्हें जलपरी का बटुआ कहते हैं। ये अंडे हैचिंग समुद्री शैवाल से अपने लंबे तंतु या डेंड्रिल से चिपके रहते हैं। हैचिंग के समय बच्चे अंडे के अंडस्फुट को तोड़कर बाहर निकल जाते हैं। राजा नामक स्केट अंडे देती है। अंडे अंडकोश में रखे जाते हैं। इन पर चार स्पाइन्स होते हैं, किंतु तंतु नहीं पाए जाते। विविपैरिटी। मछलियों में कुछ जातियां बच्चे देती हैं। उदाहरण के लिए स्केलियोडोन यानी कि डॉगफिश तथा सर्फ मीन यानी साइमेटागेस्टर एग्रीगेट्स में निषेचन एवं परिवर्धन की क्रियाएं मादा के शरीर के भीतर ही होती है। डेवलपमेंट के समय एम्ब्रियो का पोषण योक सैक प्लेसेंटा द्वारा किया जाता है। इस प्रकार उच्च स्तनियों की भांति शिशु की पूर्ण सुरक्षा प्रदान की जाती है। इस उच्च स्तर का पैतृक संरक्षण यानी कि रक्षण किया जाता है। हेप्टेकस नामक शार्क भी बच्चे ही देती है, किंतु इनमें प्लेसेंटा नहीं पाया जाता है। साइमेटागेस्टर की देह गुहा में उपास्थि परि परिवर्धनशील तरुण उत्पन्न होता है।